Friends, welcome to my channel. आज मैं आपको ब्लाउज़ का तीरा कैसे निकालते हैं ये मैं आपको बताऊंगी। जैसे जब भी हम ब्लाउज़ का तीरा निकालते हैं तो बहुत सारे लोगों को बहुत परेशानी आती है। जो नए सिलने वाले होते हैं, खासकर नए सिलने वालों को ये परेशानी ज़्यादा आती है कि कौन से चेस्ट का नाप है और कितना तीरा लेना चाहिए, ये वह समझ में नहीं आता। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ता है, जो तीरा है वो एकदम परफेक्ट लेना पड़ता है। परफेक्ट तीरा निकालेंगे तो आपका जो ब्लाउज़ है उसके शोल्डर भी नहीं गिरेंगे, एकदम परफेक्ट बैठेंगे और गला भी आपका अच्छे से बैठेगा। तभी देखिए, वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब देखिए, यहाँ पे जब हम शोल्डर नापते हैं तो कैसे नापना है, तो यहाँ पे आपको ब्लाउज़ का जो गला है वो एकदम परफेक्ट आपको रखना है, क्योंकि इससे क्या हो जाता है, जब गला इस तरह से होता है हमारा थोड़ा सा, जैसे ब्लाउज़ के हुक पहले आपको लगाने हैं और यहाँ पे आप इस तरह से थोड़ा सा इस तरह से रहेंगे तो आपका जो शोल्डर है वो बहुत ही कम निकलेगा। आपका इस तरह से थोड़ा सा हम थोड़ा सा खींच के लेंगे तो ये शोल्डर जो है वो बड़ा निकलेगा। तो इसीलिए आपको इसका ध्यान रखना है, एकदम ब्लाउज़ को आराम से रखना है। जैसे यहाँ पे हुक जो है वो लगानी है, हुक लगाने के बाद इस तरह से आपको इसे लेना है और यहाँ पे आपको इसका तीरा जो है वो नापना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये आता है हमारा ग्यारह इंच, ये ग्यारह इंच आता है। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पे तो ग्यारह इंच आया तो हमें पता चल जाता है, जैसे हम रेगुलर सिलते हैं तो उनको पता चल जाता है कि यहाँ पे हमारा ये चेस्ट का नाप इतना है, इसके लिए इतना शोल्डर जो है वो लेंगे तो भी चल जाता है। लेकिन इसमें क्या गलती हो जाती है, जो नए सिलने वाले हैं उनको पता नहीं चलता कि अभी यहाँ से थोड़ा सा हल्का सा इधर जाएंगे तो ये तीरा जो है वो ज़्यादा निकलेगा, यहाँ से इस तरह से होगा तो ये कम निकलेगा। तो परफेक्ट निकलने के लिए आपको मैं एक ट्रिक्स बताऊंगी, उससे आपको यूज़ करना है। जैसे छोटा नाप होगा, जैसे 28-30 इंच तक या 32 इंच तक आपका ब्लाउज़ का नाप होगा, तो यहाँ पे आपका गला जो है वो सवा दो इंच पे लेना है और शोल्डर जो है वो आपको साढ़े पाँच इंच पे रखना है। अभी साढ़े पाँच इंच पे जब आप रखेंगे तो यहाँ पे आपको ये चेक करना है कि आपका बैक साइड का जो गला है, ये जो बैक साइड का गला है ये डीप है क्या, अभी आपको ये चेक करना है। जैसे यहाँ पे हमारा जो डीप गला आता है, तब जैसे हमें साढ़े पाँच इंच हम शोल्डर रखने वाले थे, लेकिन हमारा गला जो है वो डीप गला है, तो फिर आपको शोल्डर जो है वो पाँच इंच पे रखना है। इससे तीरा जो है वो नहीं गिरना चाहिए, एकदम परफेक्ट आना चाहिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, वो पाँच इंच पे रखना है। उसके बाद ये देखिए, जैसे हमारा चेस्ट का नाप है चौंतीस इंच, छत्तीस इंच, अड़तीस इंच, जो भी आपके चेस्ट का नाप होगा उनके लिए गले का नाप लेना है आपको ढाई इंच पे और शोल्डर रखना है आपको साढ़े पाँच इंच पे। अभी शोल्डर आपको साढ़े पाँच इंच पे रखना है। उसके आगे चालीस के आगे होगा तो आपको पौने छः, छः इंच शोल्डर को नाप के आपको लेना है।
जैसे चालीस के आगे होगा तो यहाँ पे आपको साढ़े पाँच, पौने छः पौने छः इंच छः इंच। जैसे बेचालीस इंच होगा, आप साढ़े पाँच इंच शोल्डर लेंगे तो भी आपका ब्लाउज जो है वो परफेक्ट बैठेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे पौने छः छः इंच आप तक आपको लेना है। जब हम शोल्डर का ब्लाउज़ या कॉलर का ब्लाउज़ लेते हैं तभी हमारा शोल्डर जो है वो ज़्यादा रहता है, लेकिन नॉर्मल जो ब्लाउज़ होता है वो हमारा छोटा नाप होगा, आपको इसका ध्यान रखना है। शोल्डर ये गला और तीरा जो है वो कैसे निकालना है, तो छोटा नाप होगा तो आपको सवा दो इंच पे गले का मार्किंग करना है, पाँच इंच पे शोल्डर का मार्किंग करना है। और जब हम डिप गला होगा तो आधा इंच हमें फिर से कम करना पड़ता है, तो हम पाँच इंच रखते हैं। तो पहले आपको क्या करना है, शोल्डर का नाप निकालने के बाद भी आपको चेक करना है, आपका बैक साइड का गला डीप होगा तो आपको शोल्डर को थोड़ा सा कम करना पड़ता है। उसके बाद जो मीडियम साइज़ का ब्लाउज होता है उसके लिए ढाई इंच पे गला रखना है और साढ़े पाँच इंच पे आपको शोल्डर रखना है। इस तरीके से लेंगे तो आपका ये ब्लाउज जो है वो कभी भी कंधे नहीं गिरेंगे, शोल्डर आपका परफेक्ट आएगा। गला आपको चेक करना है, बैक साइड का गला जो है वो चेक करना है। शोल्डर का आपको अपने हिसाब से जैसे जितना शोल्डर आता है तो डीप गला होगा तो शोल्डर को कम करेंगे तो आपका जो ब्लाउज़ है फिटिंग में एकदम ही परफेक्ट आएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। जो यहाँ पे कभी-कभी शोल्डर गिरते हैं या गला ठीक से नहीं बैठता है या ब्लाउज़ की फिटिंग अच्छे से नहीं आती है, तो यहाँ पे आप इस तरीके से तीरा निकालेंगे और गला निकालेंगे तो आपका ब्लाउज जो है एकदम परफेक्ट आएगा। तभी यहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताया है। अब वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.